हेलो फ्रेंड्स, वायरल विवेक में आप सभी का स्वागत है। मैं विवेक कुमार आज आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी देना चाह चाहता हूँ और ये सभी किसान भाइयों के लिए ये जानकारी विशेष है, क्योंकि बहुत सारे किसानों को पता नहीं है कि बिहार सरकार के द्वारा डीजल या का डीजल पे सब्सिडी दिया जा रहा है और ये सब्सिडी किस लिए मिल रहा है। जैसे मान के चलिए आपने खेती की हुई है, धान आपने लगाया हुआ है या मकई आपने लगाया हुआ है या फिर धान का बिचड़ा आपने जो जिसे बिहेन भी बोलते हैं बहुत सारी जगह पे, वो आपने लगाया हुआ है। बट इस साल जैसा कि आपको पता है कि स्टार्टिंग में बारिश हुई नहीं अच्छी, जिसकी वजह से बहुत सारे किसानों को पटवन करना पड़ा था अपने डीजल पंप सेट के द्वारा या फिर बहुत सारे लोगों ने मोटर के द्वारा सिंचाई की थी और सिंचाई में जो डीजल लगा था वो उनका अपना पैसा लगा हुआ था, ठीक है। तो वो जो खर्चा हुआ था ना, उस खर्च के लिए सरकार आपको सब्सिडी दे रही है अभी। इनफैक्ट ये आपको अक्टूबर तक मिलेगा, यानी अक्टूबर तक जो भी सिंचाई आप करते हैं उसके लिए आप डीजल अनुदान के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो ये चीज़ तो थोड़ा बहुत कि बहुत से लोगों को जानकारी थी भी, लेकिन इसमें एक कंडीशन थी कि डीजल का जो रसीद रहेगा, मतलब जो डीजल आप पेट्रोल पंप से ख़रीद के ला रहे हैं वो जो रसीद रहेगा उस पर आपका दस अंक का, ठीक है, उस डीजल की रसीद पे दस अंक का जो आपका किसान पंजीकरण संख्या होता है, first double two five one को हटा के जो आपका दस डिजिट बचता है उससे आपको उस रसीद यानी डीजल की रसीद पे छपवाना पड़ता है पेट्रोल पंप के द्वारा। बट प्रॉब्लम क्या हो रही थी, बहुत सारे पेट्रोल पंप इसके लिए राज़ी नहीं हो रहे थे या फिर वो उनको प्रॉब्लम हो रही थी किसी कारण से, जिस वजह से वो उस पर प्रिंट करके नहीं दे रहे थे। तो अभी उससे रिलेटेड एक बहुत ही अच्छा नोटिफिकेशन आया, देख सकते हैं तेईस अगस्त 2022 का ये नोटिफिकेशन है। इसमें सरकार ने क्लियरली बोल दिया है कि क्या है, मैं आपको पढ़ के ही बताता हूँ, उसके बाद मैं आपको समझा दूँगा अगर आपको नहीं समझ में आएगा तो, ठीक है। इसमें लिखा गया है कि पूर्व से निर्गत क्रियान्वयन निर्देश के अनुसार डिजिटल कंप्यूटर वाउचर में पेट्रोल पंप द्वारा किसान निबंधन संख्या का अंतिम दस डिजिट अंकित करने में कठिनाई होने की स्थिति में किसान के द्वारा स्वयं किसान निबंधन संख्या को वाउचर के ऊपर अपने नाम के साथ अंकित करेंगे एवं अपना हस्ताक्षर करेंगे। इसके अलावा वाउचर से संबंधित पूर्व से निर्गत निर्गत निर्देश यथावत रहेंगे। यानी अभी इसमें करना क्या है कि जो आप पेट्रोल पंप से डीजल खरीद के लाएँगे तो उसका आपको वहाँ से सिंपली रसीद कलेक्ट कर लेना है, रसीद को घर पे लाना है, घर पे लाके आपको अपना किसान पंजीकरण संख्या पूरा पूरा किसान पंजीकरण संख्या आपको उस डीजल की रसीद पे आप पेन के द्वारा लिखना है। उसके साथ ही आप अपना नाम लिखेंगे एंड नीचे में आप अपना सिग्नेचर कर देंगे। अगर आप अंगूठा लगाते हैं तो आप अपने अंगूठा वहाँ पे लगा देंगे रसीद के ऊपर, ठीक है। तो ये प्रोसेस करके आप इसका क्लेम ले सकते हैं। दूसरा चीज़ क्या है कि जो कृषि समन्वयक तो वेरीफाई करेंगे, जैसे मान के चलिए आप बटाईदार किसान हैं यानी भोली करते हैं आप, ठीक है, किसी दूसरे की ज़मीन पे आप खेती करते हैं, तो उस सिचुएशन में आपके पास तो ज़मीन का रसीद रहेगा नहीं। तो उस सिचुएशन में आपको क्या करना है कि जो प्रमाण पत्र होता है, ठीक है, वो प्रमाण पत्र आपको ऑनलाइन मिल जाएगा या फिर मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। तो उस प्रमाण पत्र पे कृषि समन्वयक का साइन तो मैंडेटरी है, यानी कि उनका साइन होगा ही होगा। इसके साथ ही कृषि समन्वयक के अलावा उनका साइन तो आपको कराना ही है, उसको इग्नोर नहीं करना है आपको, ठीक है।
उनका साइन होगा ही। उसके अलावा आप वार्ड सदस्य, मुखिया, सरपंच, पंचायत समिति पंचायत समिति के सदस्य, इन पाँच में से किसी एक से भी साइन अगर करा लेते हैं और कृषि समन्वयक का सामूहिक हस्ताक्षर करा लेते हैं तो आपका डीजल का जो क्लेम है वो ईजिली पास हो जाएगा, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। तो ये सिंपल सा दो बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट था किसानों के लिए, जिससे किसान भाइयों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया ताकि आप इससे बेनिफिट ले सकें। तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।